और इस वक्त की एक बहुत बड़ी खबर आपको बता दे मालदीव को लेकर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के लक्षदीव की तस्वीरों पर मालदीव के मंत्री की टिपणी के मामने में भारतिय विदेश मंत्राले ने कड़ी नराजगी जाहिर की है उचायों के तरफ से ये मुद्धा उठाये गया है आपको ये बता दे के पिछले दिनों प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की लक्षदीव की जो तस्वीरे सामने आई थी उस पर मालदीव के मंत्री ने आपक्ती जनक टिपणी की थी और इसे लेकर मालदीव के मंत्री अब अपने ही देश में लगातार घिरने लगे हैं ये बहुत बड़ी ख़बर इस वक्त की हम आपको बता रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के लक्षदीव की तस्वीरों पर मालदीव के मंत्री की टिपणी के मामले में अब भा बाद इस तरीके की टिपणी आना और अब भारते वुदेश मंत्राले की तरफ से भी कड़ी नराजगी जाहिर कर दी गई है। महिला मंत्री ने भारत सरकार वारत के इन टापों को इन सुंदर द्वीपों को और प्रधान मंत्री के ट्वीट पर जो गंदी प्रतिक्रिया दी थी उसके उपर से भी मालदीव सरकार ने अपने कड़म वापस खीच लिया है। में ही भारत के उन अनिक्स्लोर्ड टरिटरी में जाने की बात करने लगे थे जो सेबरिटी आज तक मालडीव जाने की वखालत करते रहे थे। तो एक बहुत बड़ा वयापार का केंड दे था तो वालडीव को इससे बहुत बड़ा नुक्सान भी हो सकता है। पूरी अर्थविवस्था भारत के भरोसे ही चलती है और भारत ने उनको काफी जुरक्षा भी दी हुई है। अगर किसी कानों से, किसी और देश के दवाव में या किसी और देश के इंफ्लूइंस में अगर उन्होंने ऐसा बयान दिया है। यहां के कमरे भारत के अपने आपको लग करना दिखाता है कि भारत माल्डीफ के लिए कितना जरूरी है और भारत के ये जो एक्जोटिक लोकेशन्स हैं अब प्रधान मंत्री जिसकी बात करते हैं वोकल फा लोकल कि अपने ही परेटन केंडरों पर जाए अपने ही ताकि अपने देश की अर्द्वरसा मजबूत रहे मुझे लगता है आज जो सेलिब्रेटीज ने ट्वीट किया है उसके बाद से इसको काभी बल मिलेगा बिल्कुल अमिताब जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए लेकिन देखें बड़ी खबर इस वक्त कि आपको बता रहा है बारतिय विदेश मंत्राले की तरफ से भी देखें साफत और पर सक्त टिपड़ी की गई है और जिस तरीके से मालदीव के मं प्सूरत ये है लेकिन आपको तस्वीर दिखा रहें लक्षदीप की इसी को लेकर ये पूरा विवाद शुरू हुआता भारते उचायू की तरफ से आपत्ती जताई गई है और इसके बाद अब यहां पर लगातार जो विवादस पुद बयान दिया गया उसको लेकर भार पर हर साल हर महीने यात्रा करते हैं और इस बयान के आने के बाद वहाँ पर लुक्सान पहुंचना शुरू हो गया था और इसी लिए मानए जा रहे कि यूटर इस बयान से हो सकता है तो बड़ी खबर लगातार आपको बता रहे और इसी बीच एक बड़ी खबर आपको बता दे मालदीव की सरकार ने महिला मंत्री के बयान को निजी बताया है मालदीव सरकार ने कहा कि सरकार का ये मत नहीं है ये उनका निजी मत वो सकता है हाला कि आपको ये भी बता दे कि जो पोस्ट किया गया था बाद में उसे डिलीट उनकी तरफ से कर दिया गया है लेकिन अब सरकार ने इस बयान से किनारा कर दिया है तो भारत के कड़े रुक से मालदीव किस तरीके से डरा सबसे बड़ी बात यह है कि पहले मंतरी ने जो ट्वीट किया था उसे वापस ले लिया गया लेकिन भारत के कड़े रुक के बाद ये फैसला लिया गया है कि अपनी ही मंतरी के किलाफ मालदीव जो है बड़ा आक्शन लेगा इतना इने भारती उचयू की तरफ से भी जो है वो साफतोर पर कहा गया है कि जो भी बयान दिया गया था वो पूरी तरह से गलत है और भारत के बाइकॉट से मालदीव किस तरीके से डरा है कि अपनी मंत्री के खिलाफ कड़ा एक्शन लेने की तैयारी मालदीव की तर और अगर भारत नराज हो जाता है या भारत इसके बाद कोई बड़ा एक्शन भी अगर ले लेता है तो अर्थ विवस्ता वहां की बहुत जादा नुकसान में पहुँच सकती है और इसलिए माना ये जा रहा है कि भारत के इस कड़े रुक से माल्दीव जर गया है। ऐसा था कि बड़ी तादाद में लोगों ने वहां पर जाने से इनकार कर दिया ऐसा इसलिए क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंद्र हो दिया आपको याद होगा जब उन्होंने ट्वीट किया था उनकी तरफ से तस्वीरे साजह की गई थी तो वहां की खुपसूरती के बारे मे बताया गया था लेकिन आप देखिए कि ये जो बयान सामने आया हलाकि सरकार अब इससे किनारा करती हुई दिखाईते रही है देखिए अगर माल्दीव की बात करें तो टूरिजम का एक बहुत बड़ा जो है स्पेस माना जाता है और ददा जो आनकारी के लिए हमारे से होगी नीरज हमारे साथ फोन आइन पर जूर चुक है नीरज भारत की तरह से जो बाइकोट किया गया अब माल्दीव की तरह से क बाजवारा कि अब हम अपनी मंत्री के खिलाफ बड़ा आक्शन लेंगे कि इस तरह के बयान से माल्दीव की सरकार का कोई लेना देना नहीं है नीजी बयान है और उसी बयान के अंत में ये लिखा गया कि ऐसे लोगों के खिलाफ जो डेरोगेटरी रिमार्क्स देते हैं उनके खिलाफ कारवाई करने सभी नहीं चुगेगी एक हिदायत कह सकते हैं मंतरी के खिलाफ मंतरी के खिलाफ कोई कारवाई होती है कि नहीं ये देखना होगा लेकिन जिस तरह से सोचल मीडिया पर मंतरी के प्रधान मंतरी पर बयानों के खिलाफ प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं चाहे फिल्म जगत के लोगों की बात करे या आम लोगों की बात करे या पिर खुद मालदीव के विफक्ष की तरफ से जो सवाल उठाए गए है वो सरकार को यानि मालदीव की सरकार को बैक फुट पे लाने पर मजबूर कर दिया और इसलिए मालदीव की सरकार की तरफ से ये बयान जारी किया गया मेरज इससे पहले हमने ये भी देखा कि नए राजशुपती की तरफ से एक संकेत भी दिया गया, बने रहेगा हमारे साथ, लेकिन इस पर जानकारी आप से और भी लेंगे, ख़बर पहले दर्शुपों को लगातार जो वहां से मिल रही है, ये बता देते हैं, और इसी से पर टिपणी की थी, निशीद ने प्रियम मोदी पर मालदीव के मंतरी की और से की गई टिपणी की निंदा की है, उन्होंने मंतरी मरियम शिउना की भाशा को घटिया बताया और भारत को मालदीव की सुरक्षा और समरिद्धी के लिए एक प्रमुक सहियोगी बताया, और अपने ही देश में घिरने के बाद मालदीव की मंत्री ने अपना विवादास पत सोशल मीडिया पोस्स डिलीट कर दिया है। पर लोगों ने बहुत सारे सवाल उठा दिया और उसका नतीजा ये रहा कि आप इस ट्वीट को डिलीट करना पड़ा है। मालदीव की मंत्री की टिपड़ी को पलट बार हुने लगा है हिंदी फुल्म अबिनिता अक्षे कुबार ने सोशल मीडिया पर पोस्ट लिखा कि मालदीव में भारत में सबसे जाध अपरे अटक जाते हैं। में मालदीव की मंत्री को गरिमा का खयाल रखना चाहिए। क्रिकेट के भगवान जिनको कहा जाता है उन्होंने भी अपनी भावनाय रखिया और दोनोंने कॉमन बाते कही अति थी देवभवा। यानि आप दूसरे देश को या दूसरे देश के किसी जगा को इस तरीके से नहीं लिख सकती है। जौन अब्रहाम का भी ट्वीट है और इन सभी स्टार्स ने एक मैसेज देने की कोशिश की कि अगली दफा जब हम जाएंगे तो हम लक्षदी पी जाएंगे। यह पीए मोदी की तस्वीर है। यह तस्वीर जिस दिन सामने आई थी उसके बाद ही मौल्दिव के मंतरी के तरफ से कैसा स्टेट्मेंट सामने आया जिस पर भारतिये भड़क गए। भारतिये नाराज हो गए। और मौल्दिव को परिशानी इस बास दे थी क्योंकि वो देश पूरी तरीके से यात्रा पर टिका हुआ है वेपार का जरिया जो है बिसनस कार्थिक मस्बूती जो उसको मुलती है वो वहाँ प्रेटकों की पहुँचने की वच्चे से उसे लगा कि अगर भारत अपनी और ऐसा होने भी लगा है क्योंकि इस तरीके से मैसेज कन्वे होने लगा कि अब हम माल्दू के जगा पे लक्ष्वदीप जाएंगे जहां कि यह खूबसूरा तस्वीर जिसमें पीए मोदी आपको नसरा रही हैं वो तस्वीर और यही वज़ा है कि जो भारत के बड़े स् आपको यही बड़ी बाती बताबे हैं माल्दू के मंतरी के भारत विरुती बैयार के बाद से सोशल मीडिया पर बायकॉट माल्दू ट्रेंड हो रहा है इतना ही नहीं कई लोग ऐसे हैं जो माल्दू के अपने टूर को बखाइदा कैंसल कर रहे हैं और नक्षुदीप जा अदासा भी नहीं है इन्फऱेस्ट्रक्चर ही भारत के पूरे इन्फरास्ट्रक्चर से जढ़ा है याने कि देखें किस तरीके से डिफ्रेंसियेशन करने की कोशिच यह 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 नहीं पर की गए भारत को हमारे बीच परेटन से कड़ी चकर मिलेगी क्योंकि जिस तरीके से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के तरफ से जब ये फोटो सोशल मीडिया पर डाली गई तो उन्होंने बताया कि आखिर कितना खूबसूरत है लक्षदीप जिसको लेकर ये पूरा विवाद शु सबसे पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी दो जन्वरी को लक्षदीप के दौरे पर गए थे जिसकी बहुत खूबसूरत तस्वीरे प्रधान मंत्री ने खुझ साजा की थी इतुना इने के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने लक्षदीब दौरे की तस्वीरे जो है सोशल मीडिया पर शियर की थी जिसके लोग खुब वावाई करते कोई भी नजर आए और मालदीव के मंत्री ने पीए मोदी के दौरे पर उसके बाद टिपणी की थी तो मालदीव के मंत्री ने जैसे ही पीए मोदी के दौरे पर टिपणी की सोशल मीडिया पोस्ट में भारत पर जो है बकायता जो हमने आपको बताये भी क्या किर उन्होंने टिपणी में जो है क्या कुछ कहा जिसके बाद अब लगातार सोशल मीडिया पर ये ट्रेंड होने ल आश्टैग बाइकोट मालदीव जो है वो ट्रेंड होने लगा जिसके बाद हर कोई जो है इस पोस्ट को आगे बढ़ाता हुआ नजर आया कई लोगों ने अपनी जो मालदीव की यात्रा है वो रद कर दी है जिसे फिनेंशल तोर पर माना जा रहा है कि वहाँ पर बहुत बारी नुकसान हुआ हवाई यात्रा होटेल बुकिंग को यहाँ पर बकाईदक कैंसल कर दिया गया कई भारतियों की तरफ से सल्मान खान ने ट्वीट किया है लक्षुदीप के सुंदर स्वच्छ और आश्चर्य जनक समुद्र तटो पर हमारे माननी प्रधान मंत्री नरेंद्र भाई मोदी को देखना बहुत अच्छा है यह सल्मान खान का ट्वीट आपको देखा रहे और उन्होंने यह भी लिख च्छुदीप आपको देखाई प्रधार मोदीर तया फunnा बहुत आपको देखाई झाल ट्वीटा आपको देखाई मुदीपिया Me